खाना मिल जाए, सोने के लिए घर मिल जाए, तो I think काफ़ी है, बहुत है।
और हम फंस चुके हैं, बुरी तरह से फंस चुके हैं। हमारे साथ और भी बहुत सारे लोग हैं जो फंसे हुए हैं। और चलिए देखते हैं काजा।
मॉर्निंग फ्रॉम क्या होता है।
और हम उठ चुके हैं, टाइम हुआ है 7:30 का, और 7:30 बजे this is how ये हमारा होटल था। और गाड़ी पे पूरी बर्फ़ जमी हुई है और लड़के उसको साफ़ करने की कोशिश में लगे हुए हैं। और मैं आपको ये दिखाता हूँ morning from Kaza. This is the beautiful morning from Kaza. ये सामने दो तिरंगे देख के ना भाई जोश आ गया सुबह सुबह, एकदम बोलते हैं ना जोशीला महसूस कर रहे हैं। और ये है काजा। आजकल उतना हाई सीजन नहीं है, but still people are coming in and hotels and residences they are going full. तो हमको भी ये होटल बड़ी मुश्किल से मिला है। ये देखिए पीछे पूरे पत्थर है और उधर बर्फ़ से ढकी हुई ये चोटियाँ। And this is how Kaza looks in the morning, which is pretty beautiful and amazing. आज का हमारा टारगेट है एक्चुअली पहुंचने का Manali.
Yes guys,
सो अभी जैसा कि अभी बताया हमारे उस्ताद जी ने, अभी का प्लान है मोनेस्ट्री जाने का, Kaza monastery. So this is where we are at the moment, which is on the way from Kaza to Key monastery में।
आ गए हैं
और यहाँ पर आने के there are two ways when you come from Kaza. तो एक तो ये है कि आप अपना नीचे तक आओ और वहाँ से पैदल आओ, स्टेयर्स बनी हुई है। But if you have problem taking the stairs, और आपके पास, हमारे पास टाइम की कमी थी खासकर, तो इसलिए हम वाया रोड आए। तो ये रोड पूरा पहुँचता है यहाँ तक। तो बहुत ही फेमस है यार ये। और when you come to Kaza, so this Key monastery is a must visit place. तो रुको भाई, हेलो। तो अब हम जा रहे हैं मोनेस्ट्री की तरफ।
की मोनेस्ट्री।
तो थोड़ा सा वॉक करके अच्छा लग रहा है।
बहुत ही प्यारी सी धूप लगी हुई है। और आ जाओ,
हाँ, एक्चुअली यहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ था, तो मैं जिसको कैप्चर करना चाह रहा था उसमें इस मोनिस्ट्री की ना हिस्ट्री है कि यहाँ पे कैसे बना और कब कब इस पर अटैक हुआ था, वो सारा इसमें लगा हुआ है। बट अब वापसी में करेंगे।
ये रहा की मोनेस्ट्री से the view, the look from the Key monastery. ये रही की मोनेस्ट्री है। तो इतनी ज़बरदस्त क्या चीज़ है, मैं मतलब अंदर से तो गांव जैसी है। What are you studying here? Huh? And what is your school's name? What is it? Huh? क्या नाम है स्कूल का? सो गाइज, हम यहाँ ऊपर आए हैं पहाड़ पे क्योंकि अपने को वो की मोनेस्ट्री वाला पिक्चर लेना है।
स्टडी करते हुए बच्चे।
और भाई चढ़ाई बहुत है, अगर आपको क्लियर व्यू चाहिए की मोनेस्ट्री का तो आपको थोड़ी चढ़ाई तो चढ़नी पड़ेगी। तो आप ये देख सकते हैं, this is the monastery. बस I think यहाँ से we will take the pictures and we would be good. तो अब हम पहुंच चुके हैं। दो लड़के तो ना वहीं रुक गए, वो ना आ पाए इस चढ़ाई में, लेकिन हम आए भाई। देख रहे हो आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं। ये this is the bloody beauty of Key monastery. Sorry थोड़ा हाँफ रहा हूँ क्योंकि मेहनत करके यहाँ तक चढ़ा हूँ। ये वाले रास्ते से हम वहाँ से आए हैं, हम वहाँ से यहाँ पहुँचे हैं, अभी वापस भी जाना है। सो This is a breathtaking view from here of the Key monastery. तो हम फोटो खिंचवा के तो आ गए हैं वापस, और अब यहीं की मोनेस्ट्री के पास एक, क्योंकि यार बहुत भूख लगी थी सुबह से, काजा में तो सारे होटल वाले सोए हुए थे। अब हम यहाँ पर जो है ना अपना नाश्ता का इंतज़ाम कर रहे हैं। ये वो दो प्राणी है जो ऊपर ना चढ़ पाए, यहाँ खाने में गेड़ा दे रखा है इन्होंने, पर हम लोग ऊपर गए थे।
पहले पेट पूजा फिर काम दूजा, पहले पेट पूजा फिर काम दूजा।
हाँ जी, चश्मे लगा के खाना खा रहे हैं बाराती, और हम तो भैया पिक्चरें लेके आ गए, तो अब थोड़ा पेट पूजा भी कर लेंगे।
चीचम ब्रिज क्रॉस करके थोड़ा ऊपर निकले हैं और अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेशन है इसमें वो है क्याटो, जो अप्रॉक्स 15 किलोमीटर के बाद है। रोड अभी एवरेज है, अब ठीक है, और आगे इसमें लोसर तक ऐसे ही रहेगा, फिर उसके बाद ये बिल्कुल कच्चा हो जाएगा।
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you.
हमारे
नमस्कार दोस्तों,
ट्रेवल त्रिमूर्ति।
ये आज हमारा जो सफ़र है बहुत ही सुहाना सफ़र है और हम काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं इस सफ़र को।
थोड़ा जोर से माइक इसका थोड़ा
और रास्ता अभी तक हमें अच्छा मिला है, वादियाँ अच्छी है, वादियाँ तो नहीं कह सकते कि ये स्नो कवर्ड माउंटेन्स है, यहाँ पे कोई ग्रीनरी नहीं है, रॉ माउंटेन्स है जिसमें क्या बोलते हैं स्लाइडिंग होती रहती है और साथ में अच्छा बहुत अच्छा ग्राउंड है।
माइक पकड़े थोड़ा बीच में।
I wish कि ये हमारे होम टाउन में ऐसा ग्राउंड होता तो हम खेल सकते, बच्चे खेल सकते, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये हमसे बहुत दूर है। और काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं लड़के, लेकिन जो ब्लॉगर है वो सोया पड़ा है, ऑक्सीजन की कमी की वजह से फेफड़े साथ नहीं दे रहे हैं, तो लेकिन शायद रिकवर कर जाएगा, कुछ कहेगा थोड़ी देर में। अभी के लिए तो हम तीन हैं जो अभी एक्टिव हैं।
हम लोग ऑलमोस्ट पहुंचने वाले हैं लोसुर। यहाँ से 7 किलोमीटर का डिस्टेंस बचा है, 7 और 8 किलोमीटर का। ये आप सामने देख सकते हो बर्फ से ढके हुए पहाड़,
स्नो लेवल पे आ गए हैं हम, बहुत ही पास है।
ऑलमोस्ट स्नो लेवल के बिल्कुल पास है और रोड कंडीशंस बहुत अच्छी है।
और
अब
हाँ जी, तो हमारे साथ है हमारे उस्ताद जी, जिन्होंने हमारे को सोलन से all the way through Shimla, Narkanda, Kalpa और अभी पहुंचा दिया है यहाँ लोसर में।
हेलो, नमस्कार।
और अब हम हैं फंसे हुए हैं यहाँ पे। तो क्या लगता है उस्ताद जी आपको,
लगता तो कुछ नहीं है, जो बोलेंगे वो मानना पड़ेगा। अगर वो कहते हैं कि तुम आगे जा सकते हो तो हम जाएंगे, नहीं तो फिर वही सेम रूट है, उसी रूट में जाना पड़ेगा।
जो कि
काफ़ी बोरिंग रहेगा अगर हमें रिटर्न होना पड़ा है, वो एक्साइटमेंट ख़त्म हो जाएगी, न्यू रोड न्यू प्लेसेस।
हाँ वो नहीं मिलेगा, पर फिर कुछ कर भी नहीं पाएंगे because authorities अगर बोलेगी कि वापस जाना है तो जाना है भाई।
हाँ, वो हमारी सेफ्टी के लिए, अगर वहाँ पे कुछ रिस्क है तो तभी रोक रहे हैं, अदरवाइज उनको तो क्या ही प्रॉब्लम थी हमें,
वैसे हमारे को होटल वालों ने बोला था कि बंद है, पर जिद्दी है ना, जिद्दी, अब जिद्दी जो है यहाँ खड़े हैं पहाड़ों के बीच में।
हम माने नहीं। दुआ मांग रहे हैं।
<laughs> जिद्दी, अब सनी देओल वाले जिद्दी ये निकल सारे के सारे जिद्दी देख रहे हो लाइन में लगे हुए हैं।
देखो गाइस, हम जिद्दी है लेकिन आप मत बनना ऐसे, हमारी तरह मत बनना। आप अच्छे हो और अच्छे बन के रहो, जिद नहीं करनी है।
और
नो गंदी बात।
इसलिए बोलते हैं ना बचपन में, भैया जिद्दी नहीं बनना है, उधर ये सबसे बड़ा जिद्दी तो हमारा ये था जो नेविगेटर बना हुआ है और बोल रहा है कि अरे बस हो जाना है, हो जाना है, हो जाना है,
हो जाएगा, अभी ठीक करके देते हैं।
ताज़ा बर्फबारी हुई है आगे,
लेकिन अभी ठीक हुई है
कुंजुम पास से 7 किलोमीटर अभी भी पीछे हैं।
इसलिए रोड बंद हो गया।
और अगर रोड की बात की जाए तो ऑलमोस्ट offroading ही बोलते हैं इसको,
ऑलमोस्ट, क्या पूरी पूरी
कच्चे रोड हैं। और बाकी तो वही है, आप पहले से ही देखते आ रहे हो, बर्फ से लदे हुए पहाड़ हैं। और अभी हमें जो स्नो है, बर्फ, वो अब रोड पे भी मिलनी स्टार्ट हो गई है कहीं कहीं पॉइंट्स पे। और जैसे ही हम कुंजुम पास पहुंचेंगे तो ये टोटली रोड्स जो होंगे वो बर्फ होगा, ढके होंगे एक तरह से, तो बर्फ के ऊपर से ये गाड़ी निकालनी है। बाकी जा रही है, हमारे से आगे भी गाड़ियां हैं, हमारे पीछे भी हैं। ऑलमोस्ट 20 गाड़ियों का ये काफिला है जो नीचे से रिलीज किया है यहाँ के
एक बार
ऑफिशियल्स
ऑफिशियल्स ने। और ये बेसिकली यहाँ पे डीसी के अंडर ही है सारा कुछ, तो इसके जो ऑर्डर्स वगैरह भी होते हैं वो डीसी से ही होते हैं। सो मिलते हैं थोड़ी देर बाद। और ये लोग, हम लोग पहुंच गए हैं ऑलमोस्ट कुंजुम पास। यहाँ से मतलब ये स्टार्ट हो गया, वैसे 1-1.5 किलोमीटर और बचता है, बट यहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है। वही सेम बर्फ, offroading एंड ऑल।
लाइफ
और यहाँ से हम ये एक तरह से जिसको बोलते हैं ना, इस ट्रिप का सबसे ज़्यादा एडवेंचर भरा जिस मोमेंट है जिसको हम अभी कर रहे हैं।
मोमेंट,
ये जो सामने आप पहाड़ देख रहे हो, इन्हीं के बीच में से हम निकलते हुए हैं, फिर उतरेंगे नीचे। अगला जो स्टेशन है वो है बातल, जो यहाँ से अप्रॉक्स 15-20 किलोमीटर दूर है। और फिलहाल तो अभी 1-1.5 किलोमीटर का ये कुंजुम पास है जो हमें क्रॉस करना है। थोड़ा रोड की कंडीशंस मतलब जिसको हम बोल सकते हैं ना, अच्छी नहीं है।
ये देखिए ये बेहतरीन मंदिर, ये वो जगह, मतलब इसको बोलते हैं ना breathtaking type of environment here. And ये वो मंदिर है, जय माता की। जम जय माता की। तो हम भी यहाँ आशीर्वाद लेंगे कि सही सलामत हम पहुँच जाएं और माता का आशीर्वाद हम पे बना रहे। जय माता की, जय मेरे माँ। तो गाइज यहाँ से आशीर्वाद लेके हम आशीर्वाद ले लिया है। और आप ये देखिए, आप ये देखिए, वाह वाह। या गाइज, तो मेरे साथ है मेरा ट्रैवलर बडी।
हेलो,
कैसा लग रहा है मनीष?
बहुत बढ़िया
क्या अच्छा लगा इस ट्रिप में?
एडवेंचर, मज़ा आ गया।
क्या अच्छा?
बहुत अच्छे रोड है, कहीं offroading करने को भी मिला और आखिरकार बर्फ़ भी देखने को मिल गई है जिसकी हमें तलाश थी।
हाँ, बर्फ भी देख। हाँ
आखिरकार हम पहुंच गए। रोड बंद होने के बावजूद भी हमें आखिरकार मौका मिल ही गया है।
हम हाँ नीचे क्या नाम है उसका, लोसर में तो ये पूरा पूरा हमको लग गया था कि अब हम जा नहीं पाएंगे 90%, बट then authorities ने ये वेरीफाई किया कि अभी सब सही है, तो जिसकी वजह से हम यहाँ हैं।
लो सर
ये है बाकी के दोनों। तो ये उस्ताद जी है जो अभी
जी
माँ कसम,
नई महारानी लेके निकले हैं। और क्या क्या लग रहा है, कैसा चल रहा है ट्रिप?
बढ़िया बढ़िया
है All good?
ऑल गुड।
बढ़िया,
माँ कसम,
माँ कसम गंगा मैया की।
मज़ा आ गया।
तो अभी आज का प्लान, आज प्लान क्या है फिर आगे का हमारा?
कसम कुंजुमिया कि आज नीचे पहुंचा दे बस। प्लान तो एक बारी बस यहाँ से थोड़ा नीचे उतर के देखते हैं फिर।
हाँ जी उस्ताद जी।
एक बार यहाँ से क्रॉस हो जाए, थोड़ा सेफ प्लेस में तुम लोगों को मैं ले जाऊं तो मैं अपने आप में प्राउड फील करूंगा।
ये थोड़ा 10-15 किलोमीटर का जो पैच है ना, फिर प्लान करता हूँ।
एयरटेल तो डेड है, ठीक है, एयरटेल is dead here. जो थोड़ा बहुत है वो है जियो। तो जियो जो है, जियो चलेगा I think, हर जगह जियो है। तो a big shout out to all the infrastructure for the Jio. मतलब इतने रिमोट एरियाज़ में जियो का नेटवर्क एकदम टॉप नॉच है। एयरटेल तो जब से निकल, मेरे पास अनफॉर्चुनेटली एयरटेल है, और जब से हम निकले हैं काजा यहाँ से रिकोंग पीओ से, उसके बाद ये तुम्हारा एयरटेल जो है ना, it is almost dead. It is on and off, on and off. If you will get the signal but you will not get the power in the signal, which means that you will lose all the connectivity. So Definitely not the Airtel, it's gonna be the Jio that you gotta bring here along with you as a backup at least. हाँ जी, तो गाइज अभी का नया डेवलपमेंट ये है कि जिस चीज़ से बंदा डरता है इस ट्रिप में आने के लिए, वही कुछ बंदों के साथ हुआ। उन बंदों की जो है टायर तो पंचर हुआ ही हुआ, अब आप किस्मत देखो स्टेपनी भी पंचर थी।
Oh, you're so funny.
फिर जब हम आ रहे थे हमारे को लेने बंदे ऐसे खड़े हो गए जैसे कि हम बाराती हों। तो फिर उन्होंने हमसे हेल्प मांगी, फिर हमने जो है अपनी स्टपनी उनको दी है, because it's always good to help people where there are very less chances for getting any help.
हम लोगों को पता ही नहीं है कि हम लोग हैं कहाँ, और टोटली offroading, मतलब जिसको हम बोलते हैं ना कि रोड तो बस ढूंढ के करना पड़ रहा है, बाकी चल तो हम पत्थर के ऊपर ही रहे हैं। और अगर कनेक्टिविटी की बात की जाए तो कुछ नहीं है यहाँ पे, ना कोई सर्विस है, ना मोबाइल नेटवर्क, कोई शॉप या उस तरह का भी आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये जो पैच है अराउंड 90 किलोमीटर का पैच है, और इन बिटवीन आपको कुछ नहीं मिलने वाला है इसमें ना। आप मतलब जब भी आपने, अगर आप इस तरफ से आ रहे हो तो आपको खाने का वो सब चीज़ें कैरी कर लेना। स्पेशली आपको पिछली पहले भी बताया कि ये गाड़ी वगैरह की हर चीज़ चेक करके, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो अगर बात की जाए बाहर की, तो बाहर आप देख ही रहे हो ये बिल्कुल ऑफ रोड है। वही साथ में साथ वाली पहाड़ी में बर्फ़, और ऑलमोस्ट सनसेट हो गया है। और यहाँ से अभी भी हमारा जो drive है अप्रोक्स 2 our का है मिनिमम, और मैक्सिमम तो हम कुछ कह नहीं सकते कि कितना जाएगा।
कच्चा रोड कितना होगा
और कच्चे रोड का भी कोई आइडिया नहीं है, बट I think अभी है 30-40 किलोमीटर के आसपास।
Thar वाले के वहाँ?
और ये हमारे भाई साहब थे हमारे साथ थार वाले, ये यहाँ पे रुके हुए थे। तो
पहले तो उड़ती हुई आ रही थी, अब
हाँ, थार वैसे देखा जाए तो थार तो उड़ती हुए ही आएगी। ये साथ में, बिल्कुल साथ में नाला सा बह रहा है, नदी तो नहीं बोल सकते हम इसको, नाला है। और ये बिल्कुल ऊपर से लेके है, जब हम लोग kunzumpass से चले तो जब हम वहाँ से चले, वहाँ से लेके, और ये बिल्कुल हम इसके साथ साथ चलेंगे। अब देखते हैं कितनी देर का और है। आइडिया तो ये है कि शायद 2 घंटे और लगेंगे, बट कुछ कह नहीं सकते।
वेदर ठीक है, वेदर क्लियर है।
और पिछले कल इसी रोड पे बर्फ थी ऊपर ऊपर,
बाकी हाँ, वो kunzumpass पे ऊपर कल बर्फबारी हुई थी, तो उस वजह से ही हम एक्चुअली सुबह लेट हुए हैं। उन्होंने उसी वजह से बंद किया था वहाँ पे, थोड़ा वो बर्फ़ को हटाने का काम, और जहाँ पे बिल्कुल ब्लैक आइस हो गई है वहाँ पे वो थोड़ा मिट्टी वगैरह डाल रहे थे BRO की टीम, तो उसी वजह से हम थोड़ा लेट हो गए थे। बाकी अब थोड़ी देर में मिलेंगे, मैं भी शायद 2 आवर्स का होगा मैक्सिमम ये। बाकी देखते हैं, उम्मीद तो है और उम्मीद पे तो दुनिया कायम है।
ऐसी उम्मीद है। बाकी।
So see you guys.